दोस्तों, Randhawa terrace garden में आपका स्वागत है। आप ये सोच रहे होंगे कि हमने टाइटल में इतने खूबसूरत पौधे के बारे में ये क्या लिख दिया। ये पौधा तो काफ़ी उपयोगी है। हमने चूँकि हमारा यह चैनल एक गार्डनिंग चैनल है और हम किसी भी तरह की दवा के बारे में कोई भी दावा नहीं करेंगे, परंतु कुछ अच्छे अच्छे आर्टिकल्स मेडिकल से रिलेटेड थे और ब्लॉग वगैरह पढ़ने के बाद में हमें कुछ नई चीज़ें पता चली, तो हम इस video में आपके साथ में शेयर करेंगे। यह पौधा जाना पहचाना पत्थरचट्टा के नाम से भारत में जाना जाता है और इसे medical science में Bryophyllum pinnatum भी कहते हैं। भारत में लगभग हर घर में या हर गार्डन में भी इसे लगाते हैं। गमले में लगाया जा लगा सकते हैं, गार्डन में लगा सकते हैं और यह एक जादुई पौधा है, बहुत आसानी से लगता है। इसे Magical plant भी कहते हैं। medical science में तो यह काफ़ी नामी पौधा है। यह शरीर के immunity system या इन्फेक्शन के लिए भी बहुत उपयोगी है और इसके अलावा ब्रेन का फंक्शन, एंटीसेप्टिक जो होता है उसके लिए भी काफ़ी उपयोगी है। जो इसके पत्ते होते हैं काफ़ी मोटे पत्ते होते हैं और जो किनारे से थोड़े-थोड़े खुरदुरे से धारीदार होते हैं, कटीले से, और तोड़ने से काफ़ी आसानी से बीच से भी टूट जाते हैं। इस एक पत्ते को अगर हम नमी वाली जगह में रख देंगे तो ढेर सारे नए पौधे तैयार हो सकते हैं। इसे लगाना बहुत ही आसान है। भारत में मुख्य रूप से इसे kidney stone निकालने के लिए या गाल ब्लैडर के स्टोन को निकालने के लिए एक दवा के रूप में जाना जाता है, परंतु कितनी मात्रा में लेना है, कैसे लेना है, इसके बारे में काफ़ी सारे अपवाद रहते हैं। और जो हमारे शरीर में जो पथरी बनती है वो कैल्शियम ऑक्सलेट, कैल्शियम फास्फेट की पथरी भी होती है, यूरिक एसिड की पथरी भी होती है, सिस्टीन की पथरी भी होती है, ढेर सारी पथरियाँ होती हैं। तो यह किस पथरी के लिए उपयोगी है? यह है कैल्शियम ऑक्सलेट के लिए काफ़ी उपयोगी रहती है और जो शेष पथरियाँ बनती हैं उसमें इसका कोई उपयोग नहीं आ पाता ज़्यादा। अगर इसके पत्तों के सेवन से पथरी निकल जाती है तो अनावश्यक इसका उपयोग ना करें, इसका यह एडिक्शन हो सकता है। और अगर अधिक मात्रा में इसको अगर बिना पथरी के भी लेने लग जाएंगे कि पथरी ना हो डर के मारे, तो पथरी हो भी सकती है। इसलिए यह सावधानी ज़रूर बरतें कि अगर कोई समस्या है तो किसी अच्छे जानकार से ही आप राय लेकर इसकी मात्रा तय करें और किस तरह लेना है इसे तय करें, क्योंकि अधिक जान कुछ जानकार कहते हैं कि सुबह शाम दो पत्ते लेने हैं, कोई कहता है एक पत्ता लेना है, कोई बोलता है काढ़ा बना के खाना है, कोई बोलता है ऐसे ही खा लेना है, तो इसकी चटनी बना के खाना है। यह सब जो रहता है इसमें आप बिल्कुल विशेष ध्यान दें। इस पौधे को लगाने के लिए 40 परसेंट गार्डन सॉइल और जो शेष है वर्मी कंपोस्ट ले लीजिए 30 परसेंट और जो शेष बच गया उसमें वर, आप रिवर सैंड और कोकोपीट मिलाकर मिट्टी तैयार करके लगा सकते हैं। एक पत्ता इसका एक नमी वाली जगह में हल्का सा मिट्टी से दबा दीजिए या कोकोपीट से दबा दीजिए। कुछ दिनों में यहाँ से बिल्कुल उसके जो जड़ें बाहर आ जाती हैं और इस पौधे को हम नए पौधों में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। लगाना इसे काफ़ी आसान है और इसमें कभी कोई बीमारी नहीं आती। देखिए, हमने भी अपने गार्डन में इसे लगाया हुआ है और इसमें कभी किसी तरह की कोई बीमारी नहीं देखी जाती है और काफ़ी आसान होता है इसे लगाना। और आप भी अपने गार्डन में इस पौधे को ज़रूर लगाएं और अच्छे जानकार से ही राय लेकर इसका उपयोग करें, नहीं तो हरा भरा तो दिख ही रहा है, काफ़ी सुंदर पौधा होता है। हमारे इस चैनल को अगर आपने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।